गुड मॉर्निंग ओल उफ यू तो आज सुबे सुबे मुझे नाश्ते में कुछ अच्छा खाने की क्रेविंग हो रहे थी लेकिन बनाने का थोड़ा सा आलाज आ रहा था तो मैंने सोचा कि चलो कुछ ऐसा बनाते हैं कि फटा-फट से भी बन जाए और खाने में टेस्टी भी लगे तो चली आज बनाते हैं नाइलोन खमण ये फटा-फट से भी बन जाते हैं और खाने में बहुती टेस्टी लगते हैं तो चली फटा-फट से रेसिपी स्टार्ट कर दे हैं तो नाइलोन खबन बराने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक बाउल, उसके अंदर मैंने ले लिया है एक कप पानी, तीन टेबल स्पून चीनी, एक टीस्पून सिट्रिक एसिड, इसे निम्बू का सत या फिन निम्बू का फूल भी बोलते हैं, तो यहाँ पे एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जब तक की सबकोच अच्छे से गुल न जाए, तो यह रेखे, सबकोच अच्छे से गुल गया है, और अब इसके अंदर डालेंगे बेसन, यहाँ पर मैं बेसन घर पे बनाती हूं, तो मैंने डिब्बा बरके उसे बना लिया था, चने की डा यहाँ पे हमें दो कब बेसन लेना है, यानि चने का आटा, अगर आप घर पे नहीं बनाते हो, तो मार्केट वाला भी ले सकते हो, उससे भी रिजल बहुत ही बढ़िया आता है, तो चलिए अब सबकुछ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने आपको जो मेजरमेंट बताया है, वो मेजरमेंट आप अगर फॉलो करोगे, तो आपके भी नायलोन खमन एकदम पर्फरक्ट बनेंगे, तो चलिए सबकुछ बढ़िया से मिक्स हो गया है, हमारा बैटर एकदम रैडी है, अब इसे ढखकर 10 मिट के लिए रेस करने के लिए छोड़ द देना है, तीन से चार ग्लास पानी, और इसके अंदर रख देना है एक स्टैंड, टकन लगा के लो फ्लेम पे हमें पानी को बोईल करने के लिए छोड़ देना है, अब हमें चाहिए इस तरह का एक तीन जो थोड़ा सा डीप हो, अगर आपके पास इस तरह का टीन नहीं है, तो आप ठाली भी ले सकते हो, तो यहाँ पे मैंने एक केक तीन ले लिया है, उसके अंदर डाल दिया है एक दो चम्मच ओल, और इसे बराबर से ग्रीज कर लेंगे, इसे अच्छे से ग्रीज करना है, ताकि हमारा नाइलोन खमण है, बिलकुल नंदर चिपके नहीं, एकद हलके हाथों से धीरे धीरे इसे मिक्स कर लेंगे, तो यह देखिए हमारा बैटर फूलने लगा है, तो इस सारा 20-25 सेकेंड हमें इसे मिक्स करना है, एकदम हलके हाथों से, जब तक कि सबको चच्छे से मिक्स ना हो जाए, तो चलिए अब हमारा मिक्षर एकदम रेडी है, तो आप देख सकते हो कि सब को चच्चे से mix हो गया है और हमारा बैटर एकदम fluffy एकदम full के ready हो चुका है अब ले लेंगे 3 और इसके अंदर सारा बैटर transfer कर लेंगे अगर आपका बरतन थोड़ा छोटा है तो एक ही बारे में सारा बैटर न डाले दो बरतन में divide कर लें क्योंकि बरतन के ऊपर थोड़ी सी जगा रहनी चाहिए क्योंकि खमन को fullने के लिए जगा चाहिए होगी तो इस तरह थोड़ी सी जगा रहे उतना बैटर हम डालेंगे अब इसे एक दो बार tap कर लेंगे और रख देंगे steamer के अंदर अब इसे ढख कर 20-25 मिर्ट medium flame पे हमें पकाना है तो flame medium होनी चाहिए एकदम low भी नहीं रखेंगे और high भी नहीं रखेंगे तो 20-25 मिर्ट में हमारे खमन एकदम ready हो जाएंगे तो ये देखे 20-25 मिर्ट हो चुके हैं चाको डालके चेक कर लेंगे चाको एकदम clean निकल रहा है तो समझ लेना है हमारा खमन एकदम ready है इसे हम तूरंद नहीं निकालेंगे क्योंकि तूरंद निकलने जाएंगे तो पूरा खमन नहीं निकलेगा चिपक जाएगा तीन के अंदर तो इसे 10-15 मिट हम ठंडा होने देंगे उसके पाद उसे demold करेंगे तो यह दिखें 10-15 मिट हो चुके हैं और हमारा खमन एकदम easily बाहर आ गया है और आप देखी सकते हो कि कितना spongy हमारा खमन बनके ready हुआ है अब इसे square pieces में cut कर लेंगे तो यह देखिए कट करते समय आपको दिख रहा होगा कि कितना spongy हमारा खमन मन के ready है तो चले इसे pieces में मैंने cut कर लिया है इसके pieces सोड़े से बड़े ही होते हैं तो हम इसे बड़े-बड़े pieces में cut कर लेंगे और अब इसे निकाल लेंगे एक plate में क्योंकि हमें इसके ओपर तड़का लगाना है तड़का लगाने के लिए ले लेंगे एक बर्तन उसके अंदर डाल देंगे दो टेबल स्पून oil एक टेबल स्पून राई राई फूर जाए फिर इसके अंदर डाल देंगे तीन से चार कड़ी पत्ते तीन से चार मिर्च ले लिए मैंने उसे splits में कट कर लिया है थोड़ी से हिंग डाल दी है और सबको अच्छे से mix कर लिया है और अब डाल देंगे एक कप पानी एक टेबल स्पून नमक और दो टेबल स्पून चीनी और हम इन सबको अच्छे से mix कर लेना है चीनी अच्छे से गुल जाए तब तक इसे हम पकाएंगे चीनी गुल गई है अब गैस की flame को हमें off कर देना है अब इस तड़के को हम थोड़ा थंडा होने देंगे थोड़ा सा warm होने देंगे तो से तीन मिनिट हम उसे ठंडा करने देंगे और फिर उसके डाल देंगे खमन के उपर ते दिखे हमारे नाइलोन खमन बनके रेडी है दिख रहे हैं एकदम मार्केट जैसे तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीस कमेंट करके ज़रूर बताना मिलते हैं जल्दी नेक्सेसेपी के साथ तब तक के लिए बाई जैसी क्रिशन